Hello friends, welcome back to my YouTube channel. तो फ्रेंड्स, मैं आपके लिए फिर से आज ऐसे नए टिप्स एंड ट्रिक्स ले आई हूँ जो कि हमारी लाइफ को बहुत ही आसान बना देगी। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरा वीडियो आज का अच्छा लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके ही जाइएगा, क्योंकि आप लोग सब्सक्राइब नहीं करते हैं। और हाँ, लाइक भी करिएगा और शेयर भी करिएगा। तो फ्रेंड्स, चलिए हम चलते हैं अपने ट्रिक की तरफ। तो फ्रेंड्स, आज मैं आपसे एक ऐसा ट्रिक शेयर करने जब अक्सर हम क्या करते हैं, जब भी हम नमक वगैरह निकालते हैं तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारे हाथों में नमक लग जाते हैं, दाल में डालना हो या सब्जी में डालना हुआ तो इससे हमारे नमक ख़राब भी होने लगते हैं और उससे सीलन भी आ जाती है, क्योंकि हमारे हाथ गीले रहते हैं, हम स्पून को छू लेते हैं जिससे निकालते हैं। तो इसलिए हम ऐसा ट्रिक अपनाएंगे जिससे कि हमारे नमक सेफ भी रहेंगे और हमारे हाथ भी गंदे नहीं होंगे नमक से। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, जो चम्मच हम नमक के डिब्बे में डालते हैं उसको हम इस तरीके से गाँठ लेंगे धागे से। कोई थिक धागा हो आपके पास, अगर पतला धागा है तो आप उसका डबल लेयर कर लीजिए और इस तरीके से ढक्कन बांध के और ये देखिए इस तरीके से खींच लीजिए इसको। हमारा जो स्पून है वो बाहर की तरफ, बाहर की तरफ ना ऊपर की तरफ वो हो जाइए। देखिए इस तरीके से आप निकालेंगे तो आपके हाथ बिल्कुल भी गंदे नहीं होंगे। तो चलिए हम अपना नेक्स्ट ट्रिक अपनाते हैं। तो फ्रेंड्स, जब क्या होता है हमारे गेहूं वगैरह में सरसों छोटे-छोटे होते हैं जो कि वो निकलते नहीं, तो आपके पास ये जो सब्जी वगैरह जिसमें हम डालकर पानी छानते हैं तो इसको आप ले लीजिएगा। इससे आप अगर गेहूं चालेंगे तो बहुत ही आसानी से जो छोटे-छोटे कंकड़ या सरसों के बीज या दाने होंगे तो वो आसानी से वो निकल जाएंगे और हमारा गेहूँ साफ़ हो जाएगा। और फ्रेंड, हमारा अगला ट्रिक है, हम जब भी मलाई वगैरह रखते हैं, इकट्ठा करते हैं, तो हम क्या करते हैं, अगर वो ज़्यादा दिन का हो जाता है तो वो येलो होने लगता है। वो इसलिए क्योंकि इसमें एयर नहीं जा पाती, इसलिए हम इस तरीके से कांटा लेंगे और चम्मच की हेल्प से इसको हम इस तरीके से हल्का हल्का सा अंदर बाहर कर देंगे। तो इसमें क्या वो एयर जाने लगेगा, तो हमारा मलाई जो ऊपर की परत येलो है वो अच्छे से रहेगी और हमारी मलाई ख़राब भी नहीं होगी। मलाई तो वैसे भी दस या पंद्रह दिन से ज़्यादा हमें नहीं रखनी चाहिए, क्योंकि मलाई जितनी जल्दी हो बना लेना चाहिए, उसी में ही हमारी भलाई है। तो फ्रेंड्स, अगर आप रख रहे हैं फ्रिज में तो इस तरीके से फोक की हेल्प से आप इसको अ, अ, अंदर बाहर कर दीजिएगा, जैसे मैं कर रही हूँ। I hope कि फ्रेंड्स आपको मेरा ये ट्रिक भी अच्छा लगा होगा। तो अब फ्रेंड्स हम चलते हैं अपने नए ट्रिक की तरफ। तो फ्रेंड्स, हमारा ये नया ट्रिक जो है ये है, अक्सर क्या होता है तांबे के जो बर्तन होते हैं या पीतल के बर्तन, तो वो एक दो दिन में या फिर एक हफ्ते में वो धीरे धीरे काले पड़ने लगते हैं। चाहे आप इसको जिससे भी जितना भी पीताम्बरी से वॉश करो। और पीताम्बरी का इतना हमारे पास वो भी नहीं, हमेशा हम इसको ले आ कर के साफ़ करते रहे। तो आज हम इसको घर के कुछ ऐसे इंग्रेडिएंट्स से साफ़ करेंगे जो हमारे घर में ही रहता है। तो फ्रेंड्स ये यहाँ पे मैंने चोकर लिया है। तो चोकर आप फ्रेंड्स ले लीजिए, क्योंकि जब भी हम आटा वगैरह चालते हैं तो उस पर तो चोकर निकलता है। और इसमें हम नमक एक एक से एक एक चम्मच ही डाल देंगे लगभग, और इसमें हम नींबू डाल देंगे। ये तो हमारे घर में मिल जाएगा नमक और नींबू और ये चोकर। और इसको अच्छे से फ्रेंड्स इसमें अब हम पानी मिला लेंगे। और यहाँ पे देखिए मैंने इसको अच्छे से मिला लिया है। और अब इसमें हम पानी धीरे धीरे ऐड करेंगे, तो ज़्यादा इसको पेस्ट नहीं करना है, तो मीडियम ही रहे, जैसे हम घोल वगैरह बनाते हैं उसी तरीके से इसका हम घोल बना लेंगे अच्छे से। और इसमें धीरे धीरे ही पानी हम डालते रहेंगे, एक बार की पानी पानी नहीं डालेंगे इसमें हम। तो इस तरीके से हमें इसमें थोड़े थोड़े धीरे धीरे करके ही पानी डालेंगे, नहीं तो ज़्यादा गीला हो जाएगा तो ठीक नहीं होगा, तो हम इससे बर्तन को अपने कैसे साफ़ करेंगे। तो यहाँ पर हमारा ये जो सलूशन है वो अच्छे से रेडी हो चुका है। तो अब चलिए हम अपने इसको साफ़ करने का आपको तरीका दिखाते हैं और इसका रिजल्ट दिखाते हैं आपको लाइव प्रूफ। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने जैसे ही डाला इसने अपना कलर पुराना वापस, ये देखिए कितना अच्छे से ये साफ़ हो रहा है। तो फ्रेंड्स आप दुकान के जो पीताम्बरी वगैरह लाने के खर्च से बचने के लिए आप घर में ये ट्रिक ज़रूर अपनाइए। और आप तांबा पीतल जो भी आपके पास ऐसे बर्तन हो तो वो अच्छे तरह से चमक जाएं। कितना इसमें मटमैला निकला है फ्रेंड। तो इसी तरीके से मैंने ये पीतल का लोटा भी लिया हुआ है। तो नवरात्रि थी तो फ्रेंड्स मैंने सोचा कि उन्हें सारे बर्तनों को मैंने मैं क्लीन कर दूं और ये अच्छी तरीके से देख एकदम नए जैसे चमकने लगे हैं मेरे सारे पीतल के बर्तन। और ये बहुत ही अच्छा सा सलूशन बन के रेडी हुआ है फ्रेंड्स, आप इसको ज़रूर बनाएगा। चोकर तो हमारे घर में निकलता ही है आटा से, तो इससे को आपको ज़ीरो कॉस्ट में आपका ये सलूशन बन जाएगा। केवल नींबू की ज़रूरत पड़ेगी और इसमें थोड़े से पानी और नमक बस। यहाँ पे देख लीजिए मैंने अपने सारे जो बर्तन है उसको अच्छे से क्लीन कर दिया, धुल लिया है। तो अभी आप देख सकते हैं ये कितना चमक गया है मेरा ये जो दिया बाती या जो भगवान के छोटे छोटे बर्तन वगैरह ये सब अच्छी तरीके से चमक गए हैं। तो फ्रेंड्स अब हम चलते हैं अपने नए टिप की तरफ। तो फ्रेंड्स हमारा ये जो चार्जर है ये अक्सर गंदा हो जाता है, तो इसको हम कैसे साफ़ करें? तो इसको तो हम इसको ब्राइट से या बर्तन मारने वाले से साफ़ कर नहीं सकते हैं। और वो तो कुछ ऐसे इजी ट्रिक्स इसको हम साफ़ करेंगे जो कि हम लेडीज़ों के पास तो हमेशा मिलता ही है ये।
तो फ्रेंड्स ये थिनर यहाँ पे हम लेंगे और तो ये कॉटन का कपड़ा अगर आपके पास टिश्यू वगैरह हो तो आप उसको भी ले सकते हैं। तो यहाँ पे मैं कॉटन का ही कपड़ा लूँगी, तो इससे क्या होगा, हम अच्छे से साफ़ कर लेंगे। तो यहाँ पे मैंने देखिए थोड़ा सा मैंने जो थिनर है उसको निकाल लिया है। आप चाहे तो थिनर का आजकल वाइप्स वगैरह भी आता है, आप उससे भी इसको साफ़ कर सकते हैं आसानी से अच्छी तरह से। तो यहाँ पे देखिए हम कितनी अच्छे से कितना हमारा ये चार्जर गंदा था और इसने देखिए अपना रिजल्ट दिखाना शुरू कर दिया है। और ये मेरा चार्जर पाँच साल पुराना है, मैंने कभी इसको साफ़ नहीं किया, लेकिन जब मुझे आई दिमाग में एक दिन मैंने सोचा क्यों ना मैं इसको थिनर से साफ़ करूँ, तो ये साफ़ होने लगा। और ये देखिए बहुत ही अच्छे से ये हमारा साफ़ होने लगा है हमारा ये चार्जर। देख रहे कितनी गंदगी निकल रही है, आप लाइव प्रूफ खुद देख सकते हैं। तो इस तरीके से अगर आपके पास कोई सलूशन नहीं है साफ़ करने का, ये हमारा जो चार्जर वगैरह का है डाटा केबल, तो इसी तरीके से हम थिनर से इसको अच्छे से साफ़ कर सकते हैं फ्रेंड। और ज़्यादा इसे मेहनत भी नहीं, बस एक कॉटन लेना, थिनर तो हम लेडीज़ों के पास तो रहता ही है, तो इससे हम अपने अच्छे से इसको हम क्लीन कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स आप यहाँ पर अगर आपको मेरा ये वीडियो थोड़ा सा भी अगर हाँ हेल्पफुल लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और लाइक भी करिएगा और कमेंट बताइएगा कि आपको मेरा कौन सा ट्रिक आज का अच्छा लगा। तो फ्रेंड्स इसी तरीके से आप हमारे वीडियो बने रहिएगा और हम मैं आपके लिए ऐसे ऐसे नए ट्रिक एंड टिप्स ला, लाती रहूँगी जो कि आपके लिए बहुत हेल्पफुल रहे और आपकी लाइफ को बहुत ही आसान बना दें। तो फ्रेंड्स इस तरीके से हमारा ये जो यहाँ पे देखिए ये चार्जर वगैरह पूरी अच्छी तरह से साफ़ हो गया है। मैंने इसका जो आगे का और पीछे का जो निचला हिस्सा था उसको भी मैंने अच्छी तरह साफ़ किया। देखिए कितना सारा इसमें से गंदगी निकला हुआ है। तो फ्रेंड्स अब चलते हैं, आपसे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए फ्रेंड्स बाय।